और आज मैं दिखाऊंगा कि हमारे गांव में ईद किस तरीके से मनाई जाती है। तो ये हमारा ईदगाह है और जितने भी यहाँ छोटे छोटे दस पाँच गांव वाले लोग हैं वो अब अपने घर से तैयार होके यहाँ आ गए हैं और यहाँ छोटा सा मेला लगा है और यहाँ पे अभी नमाज पढ़ेंगे। तो चलिए आपको दिखाते हैं कि कैसे मनाई जाती है ये। और ये सब पैदल चल के आई हैं, लड़कियां थक गई हैं इसलिए बैठ गई हैं। और सारे लड़के नया नया कपड़ा पहन के आए हैं, बार बार वो अपने कपड़े को ऊपर से नीचे तक देख के खुश हो रहे हैं। और ये देखिए किस तरीके से घर से चलने के बाद भी शौक है। और ये है ईदगाह। ईदगाह में अभी बहुत धूप है तो लोग सोच रहे हैं कि नौ बज जाए तब अंदर जाया जाए। और इस लड़के ने हमारा ध्यान खींचा, देखिए किस तरीके से मुस्कुरा रहा है, बिल्कुल खरगोश की तरीके से। तो अभी ईद की नमाज़ होने वाली है, उससे पहले ही सारे बच्चे जो छोटी छोटी दो ही चार दुकानें आई हैं ये, और ये ख़रीदने पे जुट गए हैं, जहाँ मूंगफली भी बिक रही है और देखिए क्या क्या बिक रहा है। तो जो छोटे छोटे बच्चे आए हैं साथ में बहुत उत्साहित हैं क्योंकि खूब पैसा मिलता है ईद के दिन सारे बच्चों को। तो बच्चे ख़रीदारी में व्यस्त हैं। और ये दुकान लगी है, ये भाई साहब अभी इंतज़ार कर रहे हैं, इनका सारा सामान एक ही होंस में बिक जाएगा, चूँकि ये लैया का लड्डू सारे लोग लेते हैं। लेकिन जब नमाज़ ख़त्म होगी और लोग निकलेंगे, बस इनके ऊपर टूट पड़ेंगे। तो हम बाद में भी वीडियो दिखाएंगे कि अभी सन्नाटे में बैठे हैं फिर क्या होता है। और ये देखिए बिल्कुल नौ बजने वाले हैं, अब हम लोग तैयारी कर रहे हैं ईदगाह के अंदर जाने की, क्योंकि ईदगाह के अंदर नमाज़ नौ बजे की बताई गई है। और अब हम चल दिए हैं ईदगाह के अंदर और वहाँ नमाज़ पढ़ेंगे। क्योंकि धूप बहुत है इसलिए पहले नहीं गए वहाँ अंदर। और ये गर्मी का महीना है। और ये देखिए इस तरीके से हम पहुँचते हैं ईदगाह के अंदर। और ये हमारे गांव की ईदगाह है जो गांव से चार पाँच किलोमीटर की दूरी पे है। और इस तरीके से सारे लोग बैठ गए हैं, बस नमाज होने ही वाली है। और अभी लोग ठीक से बैठने की कोशिश कर रहे हैं। और इस तरीके से ईद की नमाज़ हुई, लोगों ने एक दूसरे को मुबारकबाद दिया। और ईद के नमाज़ के बाद हम लोग गले मिलते हुए एक दूसरे से। और जब ये नमाज़ ख़त्म हो जाती है तो लोग बहुत तेज़ निकल के भागते हैं। लेकिन जिस गांव में हम लोग आए हैं उस गांव में हम लोगों को दावत दी जाती है ईद की। और जहां हम लोग जितने भी गांव वाले यहाँ दूर दूर के नमाज़ पढ़ने आते हैं सब वहाँ पहुँचते हैं। वहाँ भी हम आपको दिखाएंगे। और वहाँ पे सब लोग सवैयाँ मटर खाते हैं, सबसे मिलते जुलते हैं। और इस तरीके से ईद की नमाज़ ख़त्म हुई, लोगों ने दुआ मांगा और गले मिले। अब लोग बाहर निकलेंगे और सारे लोग बाहर निकलते हुए, बाहर ईद की नमाज़ होने के बाद सिर्फ दस मिनट के अंदर पूरा ईदगाह खाली हो जाता है। अभी देखिएगा कि कितनी जल्दी जल्दी लोग भागेंगे और सबसे पहले तो लोग कूद पड़ेंगे दुकान वालों पे। और ये ये देखिए, हाँ, ये बाहर निकले और जो लोग अंदर नहीं मिल पाए वो अब गले मिल रहे हैं। देखिए जो लोग बाहर मिले हैं ये लोगों से मिलजुल रहे हैं। और वही दुकान हम आपको दिखाएंगे जिस दुकान पे अभी एकदम सन्नाटा था, उस दुकान का देखिएगा आलम क्या होता है। और लोग एक दूसरे से मिल रहे हैं और इस दुकान पे बहुत भीड़ है। ये देखिए, ये नमाज के बाद गले मिला जा रहा है, ईद की खुशियाँ बांटी जा रही हैं। अब दुकान का आलम जरा देखिए आप, इतना ज़्यादा तो दुकान वाले ने कभी नहीं बेचा होगा जितना उनको पंद्रह मिनट के अंदर बेचना है। और सारे लोग कुछ खरीदना चाहते हैं यहाँ से घर ले जाने के लिए। और ज़्यादातर लैया बिकती है और लैया का लड्डू यहाँ पे बिकता है। और ईद के दिन बच्चों की खुशी का ठिकाना नहीं रहता क्योंकि उनके पास बहुत पैसा होता है। तो ये है भारत में गांव की ईद। इसी तरीके से ईद खुशी खुर्रम से होती है। बहुत से लोग दिल्ली, बम्बई या दूर दूर विदेशों में रहते हैं, ईद करने के लिए घर ज़रूर आ जाते हैं और बहुत खुशी का माहौल रहता है। हर्षोल्लास के बीच ईद मनाई जाती है बिना किसी। और ये देखिए वही दुकान आपको दिखा रहे हैं जहां अभी कोई नहीं था, कितनी जल्दी जल्दी भैया बेच रहे हैं सामान, ये देखिए। और ये देखिए, ये है चाट की दुकान, किस तरीके से यहाँ चाट बनाया और खिलाया जा रहा है। और सारी पकौड़ी इन्होंने गबड़ दी है। <laughs> इस तरीके का चाट मैं बहुत मुश्किल से देखता हूँ। और ये बच्चे मुस्कुरा रहे हैं और खा रहे हैं। कहाँ घर है आपके?
हमारे घर यहाँ सऊदी में देखी था।
अरे वाह, तो यार भैया मिल गए सऊदी से वीडियो देखत रहे तो ईद मनावे आए हो?
हाँ।
कब जाइए हो वापस?
अब तीन चार महीने बाद है, बकरा ईद बाद।
अच्छा, और क्या हाल?
एक जगह कुटियाना भी लड़के का समोसा पकौड़ी।
खूब कमाया हमारे में बैठा है।
और ये सेल्फी ले रहे हैं, सोशल मीडिया का ज़माना है, आप देख ही रहे हैं। और उसके अलावा अब हम लोग यहाँ से पंद्रह मिनट के अंदर पूरा ईदगाह खाली हो जाता है, सारे लोग चल दिए अपने अपने घर को।
चलो तो यही ही तो चलक है।
तो अब हम लोग जा रहे हैं जिस गांव में आए थे उस गांव में दावत खाने के लिए, क्योंकि जो आदमी दावत देता है अगर कोई वहाँ नहीं जाएगा तो उस आदमी का दिल टूट जाएगा।
चलो चलो चलो।
और बचपन से हम ये दावत खाते आए हैं तो हम भी टाइम निकाल के ज़रूर चलेंगे। और ये हम पहुँच गए उस जगह पे जहाँ हमारी दावत है। और देखिए कितने सारे लोग जितने आए थे सब बैठे हैं। वैसे तो ईद के दिन सेवई सब खाते हैं, लेकिन ये सेवई कुछ अलग ही होती है जिसको हम बचपन से खाते आते हैं, खाते आए हैं। केवल कोरोना में एक दो साल छूटा है। और ये देखिए कितने प्यार और हर्षोल्लास से सेवइयाँ खाई जा रही हैं। अब यहाँ हम लोग दावत खा के निकल रहे हैं। और ये देखिए सब लोग जल्दी से खा के और फिर यहाँ से निकल रहे हैं। बहुत शानदार दावत रही, बहुत सारे गांव के लोग मिले और इस, इससे मोहब्बत अखलाक बढ़ता है और इस तरीके की दावत होनी चाहिए। और ये देखिए सारे लोगों ने खाया, लुत्फ़ उठाया, कुछ लोग अभी खा रहे हैं और हम बाहर निकल रहे हैं। तो जिस गांव में आए हैं उस गांव में कुछ लोगों ने और दावत दे रखा है, तो अब हम यहाँ से निकल के उनके यहाँ भी जाएंगे। और ये देखिए क्या माहौल है, क्या खुशी है। ईद तो गांव की, हाँ हर जगह ईद होती होगी, लेकिन मेरा कहना है कि मेरे गांव में भी बहुत खुशियों वाली ईद होती है, मज़ा आ जाता है। सब काम जल्दी जल्दी होता है और मज़ा लेते हुए होता है, क्योंकि लोग यहाँ से जाएंगे। और ये हम दूसरी जगह आ गए उसी गांव में। और ये हैं हमारे छोटू भाई साहब जिनके यहाँ हम आए हैं और बड़ा अच्छा इंतज़ाम है आपका। और यहाँ भी हमने थोड़ा बहुत खाया और बहुत मज़ा आया और सारे लोगों ने खाया। ये देखिए खुशी खुशी सारे लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं। और यहाँ से वहाँ से निकल के फिर हम वापस अपने गांव दूसरे रास्ते से आते हैं और कब्रिस्तान पहुँचते हैं। और यहाँ पर हम फातिहा पढ़ते हैं और उसके बाद यहाँ से फिर सारे लोग अपने घर पहुँचते हैं। और जब गांव पहुँचते हैं तो पूरी टोलियाँ चलती हैं सबके यहाँ। ये देख लीजिए सब सेवई पीने के लिए सबके घर जा रहे हैं। और इस तरीके से हम भी सबके यहाँ जाते हैं और पूरे गांव के लोग हमारे यहाँ भी आते हैं। और खूब मज़ा आता है। उसके बाद औरतें भी इसी तरीके से चलती हैं, सब सबके घर जाती हैं, सबके घर खाया जाता है। एक घर से निकले हैं, अब ये लोग दूसरे घर गए और वहाँ भी अब सेवइयों की दावत होगी। ये देखिए, सेवइयाँ खाई जा रही हैं, ईद मनाया जा रहा है और इसके बाद अपने गांव में ये काम 11-12 बजे तक चलता है। सारे लोग सबके यहाँ जाते हैं। उसके बाद जिनकी शादी हो गई है वो लोग खुशी खुर्रम से अपने ससुराल निकल जाते हैं, रात भर वहाँ रहते हैं और फिर वहाँ से दूसरे दिन लौट के आते हैं। ऐसी होती है।